हालात बदलते हैं, वक्त बदलते हैं। राजनीति के लिए ये बात बिल्कुल सही है। कुछ बदला है और बदलते वक्त के साथ एक घर वापसी हुई है। वो घर वापसी हुई है इमरान मसूद साहब की। इमरान मसूद साहब फिर से एक बार कांग्रेस में शामिल हो गए। कांग्रेस, फिर समाजवादी पार्टी, फिर बसपा और बसपा से वापस कांग्रेस। इमरान साहब मतलब कहते हैं कि घर का भूला अगर शाम तक घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते हैं। कांग्रेस तो यही कह रही है आजकल।
नहीं तो ये बात सही भी है, मैंने कांग्रेस के अलावा चुनाव तो नहीं लड़ा ना। अब अपने घर वापस आ गया हूँ, ठीक है। ये तो बड़े दिल के लोग हैं, <clears throat> प्रियंका जी, राहुल जी बड़े दिल के लोग हैं, इन्होंने बड़ा दिल दिखाया, सम्मान दिया, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है।
पहले भी आप बड़े करीबी रहे राहुल प्रियंका जी के, हमेशा राहुल जी आपको बहुत मानते थे, प्रियंका जी भी। वजह रही क्यों चले गए समाजवादी पार्टी आप?
देखिए, राहुल जी प्रियंका जी से कभी मैं दूर हो ही नहीं पाया, ना हो पाऊंगा, क्योंकि उनसे जो स्नेह मुझे मिला है वो बिल्कुल उसका अलग है। और इसीलिए मैं दूसरी पार्टियों में रहते हुए भी हमेशा मैंने राहुल जी के बारे में और प्रियंका जी के बारे में जो कहा है वो सब जानते हैं, तो इसलिए कभी मैं उनसे अलग हो ही नहीं पाया। वो परिस्थिति इस प्रकार की बन गई।
वो भी उस वक्त जब विधानसभा चुनाव सर पे थे, प्रियंका गांधी इंचार्ज थी, आप कह रहे हैं कभी दूर नहीं हुआ, प्रियंका गांधी इंचार्ज थे, उनके, उनका सबसे प्रतिष्ठ, प्रतिष्ठा वाला चुनाव था और बिल्कुल पीक पर आपने छोड़ा। लोगों ने कहा कि अपने स्वार्थ के लिए आपने छोड़ा और आप सहारनपुर में समाजवादी पार्टी में चले गए क्योंकि आपको लगा समाजवादी पार्टी की थोड़ी थोड़ी लहर है।
नहीं, मैं चुनाव, मैं तो चुनाव वहाँ भी नहीं लड़ा, मेरा कोई ये नहीं वजह, वजह थी। लोकल दबाव मेरे ऊपर मेरे कार्यकर्ताओं का बहुत ज़्यादा था और उनके दबाव के आगे मैं बहुत मजबूर था। मेरा वजूद जो भी है वो हैसियत है तो उन्हीं से ही। विपरीत परिस्थितियों में भी मेरा वोट मेरे साथ रहता है। बाईस में समाजवादी पार्टी की लहर थी, जो वहाँ से बत्तीस हज़ार वोट से विधायक जीता। आठ महीने के अंदर मेयर के चुनाव में उन्हीं विधायक जी के भाई की जमानत जब्त हो गई और जिस पार्टी को आठ हज़ार वोट मिले थे बसपा को सीट पर, वो डेढ़ लाख पर चली गई। और जो समाजवादी पार्टी एक लाख पैंतीस हज़ार वोट लेकर के बत्तीस हज़ार वोट से बराबर की सीट से चुनाव उनके कैंडिडेट जीते थे, उनकी जमानत जब्त हो गई। तो ये मेरे साथ लोगों का जुड़ाव है, इन लोगों के जुड़ाव ने ही मुझे मजबूर कर दिया था।
फिर आप समाजवादी पार्टी गए, फिर आप समाजवादी पार्टी भी छोड़ के समाज बहुजन समाजवादी पार्टी आ गए, मायावती जी के साथ आ गए। मायावती जी के साथ आने की क्या वजह थी आपकी? समाजवादी पार्टी में क्या हो गया?
देखिए, उन पुरानी चीज़ों के ऊपर चर्चा ना करें तो बेहतर है। अखिलेश जी बड़े नेता हैं, सम्मानित हैं, कई बार मजबूरी होती है, जो आप बात कहते हो चाहकर भी आप पूरी नहीं कर पाते, तो ये मजबूरी समझनी हमें भी चाहिए।
तो मजबूरी में अब अब थोड़ा आज इमरान भाई खुल के बात कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि आप बहुजन बहुजन समाजवादी पार्टी में चले गए, मायावती जी को आपने कहा कि वो हमारे नेता हैं, फिर ऐसा क्या हो गया कि आपने बहुजन समाजवादी पार्टी ने आपको निकाला पहले और फिर आपने भी वापस जाने की कोशिश नहीं की और आपने पार्टी छोड़ दी, क्या वजह रही?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी में मैं <clears throat> जब गया तो एक मैंने मिशन मूवमेंट को उनके समझा और मैंने सारी समझने के बाद मेरी समझ में आया कि ये दलितों के लिए, शोषितों के लिए, वंचितों के लिए एक अच्छे सोच के साथ किया हुआ प्रयास है और इसको मजबूत किया जाना चाहिए। और मैंने ये बात पार्टी की मीटिंग में जो कैडर के लोग थे उनसे भी कही कि 2006 में काशीराम जी की डेथ हुई, 2007 में बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनी और अपने दम पर बनी, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी, और 2022 में वो पूरा का पूरा मूवमेंट दम तोड़ गया और हर चुनाव में उसका ग्राफ लगातार डाउन जा रहा है। अभी पौने तेरह परसेंट पर है। अगर इसको अभी हमने संभालने का काम ना किया तो ये मूवमेंट ही ख़त्म हो जाएगा। उसी दिशा में मैं काम कर रहा था, उसी दिशा में चल रहा था, सब कुछ ठीक था। अचानक पत्रकारों से फ़ोन आया कि आपको निकाल दिया। मुझे तो ये भी नहीं पता क्यों निकाल दिया। वो पत्रकार, उसमें जो उन्होंने उल्लेख किया जिन चीज़ों का, वो मैंने बता दिया भाई।
ठीक है, नहीं मैं वो सवाल पूछता हूँ थोड़ा, अब तो उत्तर प्रदेश हम भी समझते हैं बहुत अच्छे से सभी नेताओं को, कुछ चंदे वंदे की बात थी, कुछ पैसे वैसे डिमांड हुआ था? आज बताओ, अब तो इमरान भाई अब आपकी वापसी हो रही है, असल में अगर आपके साथ कुछ ऐसा हुआ है तो इस जान इस बात को जानने के हकदार आपकी जनता है। क्या कुछ चंदे वंदे की बात थी, कुछ आपसे गुंजाइश थी, कुछ आपसे मांग की गई थी मायावती जी की तरफ से, कुछ पैसों वैसों की कुछ बात?
नहीं, जो नहीं नहीं, बहन जी ने तो मुझे कुछ नहीं कहा, लेकिन जो कोऑर्डिनेटर साहब थे उन्होंने कहा कि ये किताब आपको भरनी है और सदस्यता आपको करानी है। तो मैंने कहा सदस्यता तो बहुत अच्छी बात है, सदस्यता कराएंगे, पार्टी के पार्टी के लिए सदस्यता होनी भी चाहिए। फिर उन्होंने कहा दो लाख सदस्य आपको बनाने हैं और एक सदस्य की जो है वो दो करोड़ दो सौ रुपये फीस है। तो मैंने कहा भाई दो लाख सदस्य है, मुझे एक बात बताओ, हर वोटर कोई पार्टी का सदस्य तो बन नहीं सकता।
तो दो लाख वोटर के अगर दो रुपए हुए तो लगभग जाकर के ये पूरा अमाउंट बैठता है, ये तो चार करोड़ से ज्यादा बैठता है।
चार करोड़ से भी ज़्यादा, चार करोड़ रुपए बैठता है और दो लाख भी इनिशियल
तो मतलब सीधे सीधे आपको चार करोड़ रुपए पार्टी फंड में देने थे, चार करोड़ रुपए के।
इनिशियल स्टेज पर, हम लोग बाद में देखेंगे। तो ये बात मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं ये बात ना बोलता अगर मेरे निष्कासन के पत्र में ये बातें ना लिखी हुई होती। किताबों का जिक्र भी उन्होंने किया, क्योंकि अंदर की बात बाहर करना ये बड़ी हल्की बात होती है, तो मैं कोई बात ऐसी नहीं करता कि
तो मतलब कि चार करोड़ थे नहीं आपके पास, <laughs> या आपने कहा नहीं मेरी जो है उसूलों के खिलाफ वाली बात है।
नहीं नहीं, मेरी हैसियत भी नहीं है, मेरी हैसियत भी नहीं है कि मैं चार करोड़ रुपए दे दूं।
देखिए, उसूल के खिलाफ तो है ही, मेरी हैसियत भी नहीं है। कई बार आदमी की जब इज्जत होती है तो फंसती है, तो करता है कि सब कुछ इकट्ठा करके दे दें, तो मैं सब कुछ इकट्ठा करके दूं तब भी नहीं दे पाऊंगा।
मतलब जी लोग कह रहे थे कि नहीं जी बहन जी पैसा मांगती हैं टिकट देने के लिए, सब बातें होती हैं और अक्सर अब तो खुलेआम होती हैं, तो लगता है इसमें आपकी बात से कुछ ना कुछ सच्चाई है।
देखिए, सबको पता है, कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है। इस बार तो उन्होंने पूरा जो निष्कासन पत्र भेजा मेरा, उसमें सब चीज़ें खुद ही कहीं, तो मुझे क्या जरूरत आ रही कहने की।
अब कांग्रेस में आ गए हैं, घर वापसी हो गई है, समाजवादी पार्टी देखी आए, बहुजन समाजवादी पार्टी देखी आए, अब कांग्रेस में वापस आ गए हैं, किन शर्तों के साथ आए हैं?
किसी शर्त के साथ नहीं, आस्था के साथ।
आस्था, अब आस्था तो आपकी बदल गई ना, पहले कांग्रेस, अब फिर आस्था अखिलेश भैया के पास, फिर बहन जी के पास, अब तो आस्था नहीं बदलेगी।
नहीं नहीं, आस्था के साथ, आस्था बदलती नहीं है। आस्था मेरी वहीं थी। मेरी, मैंने जिन परिस्थितियों में पार्टी छोड़ी उन परिस्थितियों का मैंने बार बार जिक्र किया है कि मैं दबाव के अंदर था, मैं कभी छोड़ना नहीं चाहता था। और कभी मैंने प्रियंका जी और राहुल जी के बारे में जो बोला है वो सबके सामने बोला है। तो इसलिए, और जो बात मैंने दूसरी पार्टियों में जाकर काम किया, चाहे मैंने बहुजन में किया हो, चाहे मैंने कुछ दिन समाजवादी में, मैंने ईमानदारी के साथ काम किया।
अरे बताइए, एक राजनीतिक सवाल है, अब चूंकि हो सकता है कि इंडिया गठबंधन में कांग्रेस के साथ में समाजवादी पार्टी है, तो उत्तर प्रदेश में हम लोकसभा चुनाव में अलायंस देखें, आपको लगता है कि समाजवादी पार्टी आपने छोड़ी तो अखिलेश यादव आपका साथ देंगे?
देखिए, मेरा
आप एक कैंडिडेचर में मानेंगे, आप जिस भी सीट से लड़ना चाहें कि एक संयुक्त समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के कैंडिडेट हो सकते हैं आप?
मेरा, मेरा कोई वजूद नहीं है, बात पार्टी की है, ये तो निर्णय पार्टी को करना है। मेरा, इसमें मेरा कोई रोल नहीं है और ना मुझे लेकर के ना इतनी छोटी मानसिकता होनी चाहिए कि हम इतनी छोटी मानसिकता के साथ कोई सोचना। और अखिलेश जी तो बहुत बड़े नेता है, मैं, मेरे जैसा छोटा आदमी भी नहीं इतनी छोटी बात सोचता है। अखिलेश जी तो बहुत बड़े नेता हैं।
बड़े राजनीतिक बात जो है, मैसेजिंग जो है, इमरान जी जो बाकी नए जो नेता उभर रहे हैं वो इंटरव्यू जरूर देखें, समझे कि कैसे जो है। तो ये तो खैर अच्छी बात है कि आप ये बात कर रहे हैं। और अब एक आखिरी सवाल आपसे कि कांग्रेस के बाद अब तो कभी नहीं देखेंगे इमरान मसूद साहब पाँच साल बाद, दस साल बाद फिर कभी कुछ बन जाए। भाई अब तो ज्योति ज्योतिरादित्य सिंधिया चले गए बीजेपी, कट्टर दुश्मन नीतीश कुमार और तेजस्वी साथ में आ गए हैं, एक टाइम तो अखिलेश जी और भी मायावती जी भी साथ आ गई, तो अब कांग्रेस तो नहीं छोड़ेंगे कभी। अब
देखिए, मैंने अपने कार्यकर्ताओं से कहा, मैंने कहा मैं कार्यकर्ताओं के आगे मजबूर हूँ। और इस बार जब मीटिंग हुई थी तो मैंने मीटिंग में कहा था, मैंने तुमने मेरा पेंडुलम बना दिया, मेरी अच्छी खासी तुमने रिश्ते भी ख़राब करा दिए और मुझे इधर से उधर लुढ़का करके मेरा पेंडुलम बना दिया। लेकिन एक बात सुन लो, अब अगर मैं वहाँ जहाँ तुम चाह रहे मैं वहाँ चला गया तो बस वहाँ से कब्र में ही जाऊंगा, कहीं और नहीं जाऊंगा, क्योंकि अभी तो ये रास्ता भी नहीं है साफ हुआ है कि वो मुझे लेंगे कि नहीं लेंगे। मैं ये बात कह रहा हूँ कि बहुत बड़े दिल के लोग हैं। मेरे जैसा आदमी इतने गुस्से के अंदर रहता, कोई मुझे इस तरह से छोड़ के जाए इतने बुरे वक्त के अंदर, तो मैं तो खुद बहुत गुस्से में रहता, तो मैं दूसरे से क्या उम्मीद करूं। लेकिन बड़े लोग फिर बड़े ही लोग होते हैं।
घर में क्या कह रहे हैं लोग अब इस फैसले के बाद आपके? आपने राय, अब कार्यकर्ताओं से आप राय मशवरा करते हैं तो घर के लोगों से भी, चाहे
मैंने कह दिया ना कि या तो मैं यहाँ रहूँगा और या फिर मैं कब्र में रहूँगा, अब मैं बीच में कहीं नहीं रहूँगा।
मतलब कांग्रेस में जाएंगे अब अब
मैंने कहा ना कि या तो यहाँ रहूँगा या कब्र में रहूँगा और कहीं नहीं रहूँगा।
तो खैर, इस बात के साथ इस इंटरव्यू को ख़त्म करते हैं। मसूद साहब, अच्छा एक बात याद रह गई, अब क्या गठबंधन आपकी, चूंकि अब पश्चिम आप नेता आदमी 24 घंटे आप पॉलिटिक्स करते हैं, लग रहा है कि इस इंडिया अलायंस बनाने की कोशिश है मायावती जी को, पर मायावती जी कह रही हैं एनडीए और इंडिया दोनों के साथ नहीं हो, फिर अगर गुंजाइश बन जाती है, अब जाहिर सी बात है आप नेता हैं, लोकसभा का चुनाव लड़ते रहे हैं और जमानत बची थी आपकी, कुछ एक आधी लोगों की बची थी जमानत, आपकी जमानत बची थी, तो आपको लगता है मायावती जी आपके कैंडिडेचर का समर्थन करेंगी?
देखिए, मेरा चुनाव लड़ना इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना इम्पोर्टेंट देश के अंदर इस वर्तमान परिस्थिति को बदलना है। तो जो पार्टी का निर्णय होगा मैं पार्टी के निर्णय के साथ रहूंगा।
ठीक है इमरान मसूद जी, हम देखते हैं अक्सर जज्बाती हो जाते हैं और ये निर्णय लिया गया है कि अब वो वापस कांग्रेस पार्टी में आ चुके हैं। अब देखना होगा कि समीकरण क्या बनता है, किस सीट पर इनको लड़ाया जाता है। कई सीटें हैं जहां पर इनका प्रभाव है, चाहे वो सहारनपुर हो, चाहे वो शामली हो या फिर बिजनौर हो, तो कहां पर बैठ के समीकरण बैठता है, चुनाव लड़ाया जाता है, कैसे लड़ाया जाता है। अखिलेश जी साथ आएंगे, मायावती जी अभी साथ आते नहीं दिख रही हैं, लेकिन बहुत बड़ी दो बातें जो इंटरव्यू से निकल के आई हैं। क्या कुछ पैसे की गुंजाइश, पैसे की मांग की गई थी बहन जी की तरफ से, जिस वजह से वो पूरी नहीं हुई, इसलिए इनको निकाल दिया गया। और दूसरी बात उन्होंने कहा है कि अब या तो कब्र में जाएंगे, तब तक वो कांग्रेस में ही रहने वाले हैं। दिल्ली से सौरभ शुक्ला, NDTV India.